आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ये बोल रहा है which one of the following features is common in silver fish scorpion dragonfly and prawn तो देखो, जैसे कि हमने बात करी थी इनके डिफरेंट रीजन्स में और हम इनके डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स पे बात करें तो तो ये कंसिस्ट करते हैं आर्थ्रोपोडा के अंदर। इनफैक्ट हम बोल सकते हैं जो scorpion रीजन है, वो कंसिस्ट करता है आर्थ्रोपोडा के फाइलम को। और जैसे कि हम बात करें आर्थ्रोपोडा के रीजन में, हमें पता है ये कंसिस्ट करते हैं डिफरेंट अदर फैक्टर्स पे। क्योंकि अगर हम prawn की बात करें तो ये बिलोंग करते हैं फ्रॉम द फाइलम इकाइनोडर्मेटा और जहाँ पे इनके डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ़ स्ट्रक्चर्स और फ़ंक्शंस परफॉर्म होते हैं। और यही रीजन है कि ये डिस्टिंक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स पे काम करते हैं पूरे फाइलम के अंदर। और यही फाइलम जो होते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इन पे इंक्लूडेड डिफरेंट एनिमल्स के लिए। इसी तरीके से अगर हम बोलें यहाँ पे तो हम बोल सकते हैं जो पहला वाला स्टेटमेंट बता रहा है, ये बोल रहा है कि three pairs of legs and segmented body तो देखो, हम बोल सकते हैं कुछ रीजन्स के अंदर सेगमेंटेड बॉडीज प्रेजेंट होती है, पर यहाँ पे जो पेयरिंग ऑफ़ लेग है वो चेंज हो सकती है। जैसे कि अगर हम बात करें scorpion के अंदर तो हम बोलेंगे वहाँ पे जो पेयर ऑफ़ लेग्स होते हैं, वो कंसिस्ट करते हैं टू पेयर्स के फॉर्म में। इसी तरीके से हम बोलेंगे ये एक कॉमन फीचर नहीं होगा। ऐसे अगर हम बात करें सेकंड स्टेटमेंट की तो ये बोल रहा है chitinous cuticle and two pairs of antenna देखो, अगर हम बात करें काइटिनस क्यूटिकल की तो हम बोल सकते हैं जो dragonfly होता है और prawn रीजन होते हैं और scorpion और silverfiish में तो इस तरीके से जो काइटिनस क्यूटिकल रीजन होता है, वो कंसिस्ट करता है हमारे scorpion के अंदर। इनफैक्ट हम बोल सकते हैं इन दी prawn रीजन पर अगर हम बात करें यहाँ पे silverfiish की तो वहाँ पे भी हम बोल सकते हैं ये क्यूटिकल काइटिनस रीजन ही प्रेजेंट होगा। पर अगर हम यहाँ देखें dragonfly की तो यहाँ पे क्यूटिनस फॉर्म नहीं होता। इसी तरीके से पेयर ऑफ़ एंटीना की अगर हम बात करें तो वो scorpion के अंदर प्रेजेंट होगा, prawn के अंदर हम बोल सकते हैं प्रेजेंट होता है, पर silverfiish के अंदर एंटीना प्रेजेंट नहीं होता है, क्योंकि ये भी एक डिस्टिंक्टिव कैरेक्टरिस्टिक्स का काम करती हैं इन फाइलम्स के अंदर और इनके इंक्लूडेड एनिमल्स में, जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरीके से हम बोलेंगे ये भी एक कॉमन फ़ंक्शंस नहीं परफॉर्म कर रहा है। अब अगर हम बात करें थर्ड वाले की तो ये बोल रहा है कि jointed appendages and chitinous exoskeleton. तो हम बोल सकते हैं जॉइंटेड अपेंडेजेस कंसिस्ट कर सकते हैं जस्ट बिकॉज़ इनके बॉडी स्ट्रक्चर से और हम बोल सकते हैं इनकी फ्रेमिंग से, और ये फ्रेमिंग होती है इनके different functions of different body parts की जो कंसिस्ट करते हैं इन पे डिफरेंट अरेंजमेंट्स पे थ्रू।
इसी तरीके से हम बोलेंगे ये जॉइंटेड अपेंडेजेस जो होते हैं कि इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इनके आउटरनल रीजन्स में, क्योंकि अगर हम देखें एंटीना की बात कर सकते हैं या हम बोल सकते हैं एंटिकुलस रीजन्स के, ये एंटिकुलस रीजन्स जो होते हैं इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इनके रिसेप्टर्स का। इनफैक्ट हम बोल सकते हैं किसी किसी रीजन में रिसेप्टर्स के साथ साथ इस सेंसिंग रीजन में भी काम करते हैं और इन तीनों में ये चीज़ कॉमन होती है। इसी तरीके से जो एक्सोस्केलेटन रीजन है इन चारों रीजन में जो बता रहा है वो काइटिनस ही फॉर्म करता है। तो इसी तरीके से काइटिनस एक्सोस्केलेटन इन तीनों में फॉर्म होता है, जस्ट बिकॉज इनकी जो बॉडी है वो डिवाइडेड हो रखी होती है तीन पार्ट के अंदर। जैसे कि हम बोल सकते हैं हेड रीजन, सेकेंड हम बोल सकते हैं थोरेक्स के अंदर जो इनके डिफरेंट सिचुएटेड पार्ट्स होते हैं, ऐसे ही हम बोल सकते हैं एब्डोमेन जो कंसिस्ट करता है इनका लास्ट रीजन। तो इस तरीके से हम बोलेंगे सी वाला जो है ये कॉमन कैरेक्टरिस्टिक शो कर रहा है। ऐसे अगर हम बात करें फोर्थ वाले की तो ये बोल रहा है सीफेलोथोरेक्स एंड ट्रैकिया। तो देखो ट्रैकिया की अगर हम बात करें तो हम बोल सकते हैं इन चारों के अंदर ये कॉमन कंसिस्ट नहीं करता है, क्योंकि अगर हम आर्थ्रोपोडा में फाइलम में बात करें जो इंक्लूड करें हमारे scorpion और prawn, वहाँ पे ट्रैकिया रीजन जो होता है रेस्पिरेशन एक्टिविटी में काम देता है। वेयर एज अगर हम बात करें अदर dragonfly और इनकी, तो यहाँ पे डिफरेंट रेस्पिरेशन ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं जो कंसिस्ट करते हैं इसकी रेस्पिरेशन प्रोसेस को। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो इसमें कॉमन जो फीचर होगा इस क्वेश्चन के अंदर वो होगा हमारे ऑप्शन सी के अंदर।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।